मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकॉन में क्लिक कीजिए ताकि हर नया वीडियो आप तक पौश सके हाई फ्रेंड्स मैं शुबचीत कंप्यूर टीचिंग इस वीडियो में हम लोग माइक्रोसफ्ट ऑफिस एक्सेल लेसन 7 में जाएंगे और उसमें कोस्टिन दिया है लेसन 7 में वो है क्रेट दा फॉल्लिंग टेविल फॉर दा मांत अफ जन्वारी कोई एक कंपनी का मांत अफ जन्वारी का हिसाब है यह कुछ स्टाफ का नाम है और डिपार्डमेंट है उसका बेसिक है यहाँ पर हम लोग को टीए डीए एचरी करना उसके बाद ग्रॉस अरी क्याकुलोशन करना आए उसके बाद टैक्स का कड्क बाद है मतलब टैक्स के ऊपर गुछ बीए पार टैक्स कटा जाता है तो यहां पर कल्कुलोशन होगँ ऊसके पे कम का दिया है ताकि आप लोगों को भी समझ में आये ठीक है तो चलिए पहले Excel में इसको बना लेते हैं टेबिल को तो देखें फ्रेंट से आप मैंने टेबिल को बना लिया है कोस्चिन क्या दिया है वो देखते हैं calculate TA 3%, DA 5%, HRA 8%, ESI 2% और PF 7.2% यह सबको पहले हम लोग एक एक करके calculation कर लेते हैं तो पहले हम लोग को करना पड़े का TA 3% तो equals to first bracket basic cell address into 3% और bracket close फिर enter तो TA calculation हो गया 3% अब हम लोग को DA calculation करना है 5% equals to first bracket basic cell address into 5 percentage symbol bracket close enter DA हो गया 5% की हिसाब से अब HR कितना करना है वो एक बार देख लेते हैं HR है 8% तो करिए यहाँ पे equals to first bracket basic cell address into 8% bracket close enter इसके बाद ESI करना है 2% equals to first bracket basic cell address into 2% bracket close enter आप लोग यहाँ पे कोई भी percentage लगा सकते कोई भी amount लगा सकते कोई problem नहीं है ठीक है PF equals to first bracket basic cell address into 7.2% bracket close enter तो यहाँ पे देखिए PF भी हो गया है अब हम लोग को यहाँ पे gross calculation करना है तो gross तो देखिए यहाँ पे हम लोग इस तरह के table बनाया थे पहले भी लेकिन gross यहाँ पे लेकिन सभी को plus हम लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि staff का actually क्या होता है basic TA, DA, HRA उन लोग को मिलता है और ESI, PF कटा जाता है ESI का मतलब होता है employment state insurance और PF का है profit and fund तो यह दोनों amount staff के salary हम से कटा जाता है तो हम लोग ग्रॉस यहाँ पे जो कल्लोशन करने उसके लिए equals to first bracket देने के बाद पहली यह चार boxes को हम लोग plus कर लेंगे तो मतलब basic TA, DA और HRA को हम लोग plus कर लेंगे और minus sign देके ESI और एक बार minus sign देके PF यहाँ पे लिखना होगा और bracket close करके enter तो देखें यहाँ पे gross आ गया है ठीक है अब यहाँ पे tax calculation करना होगा टैक्स के लिए हाँ पे कुछ conditions दिया है तो conditions को पहले देख लेते हैं तो यह सब question हम लोग का हो गया है अब दिखिए tax के लिए condition जो दिया है कि अगर किसी staff का कोई भी staff का gross salary amount 20,000 से जाधा होता है तो उसका tax deduction होगा 10% अगर 15,000 से जाधा होता है तो उसका tax deduction होता है 7.5% 10,000 को अगर से उपर होगा तो 5% 7,000 से उपर होता है तो 2% और 7,000 से नीचे होने से 0% tax deduction होगा तो यह हम लोग का condition है इस condition के उपर base करके हम लोग को यहाँ पर एक formula लिखना होगा तो चलिए Excel में जाते हैं पहले हम लोग का है 20,000 के अगर उपर होता है तो 10% tax कटा जाए तो उसके लिए हम लोग लिखेंगे equals to if was bracket gross salary के उपर होगा तो gross salary greater than 20,000 यहाँ पर लिखना होगा कॉमा gross salary amount into 10% इसका मतलब हुआ अगर gross salary amount 20,000 से जाधा होता है तो gross के उपर 10% tax deduction होगा तो यहाँ पर हिसाब होगा तो अभी नहीं हो रहा है deduction तो हम लोग खुद से करेंगे यहाँ पर बस calculation हो रहा है कॉमा फिर से if first bracket फिर से लिखना होगा i2 मतलब gross salary amount अगर 15,000 से जाधा होता है तो i2 के उपर कितना charge किया जाएगा इस बाद देख लेते 10% था पहले का इसका है 7.5 तो यहाँ पर हम लोग को क्या लिखना पड़ेगा it into i2 into 7.5% ही कॉमा if first bracket फिर से i2 greater than 10,000 कॉमा i2 into 5% मतलब अगर gross salary amount 10,000 से जाधा होता है तो 5% उसके बाद फिर से है if first bracket i2 greater than 7,000 कॉमा i2 into 2% ठीक है तो क्या क्या हम लोग समझा है वो देख लिजी एक बार अगर 20,000 से जाधा होता है तो 10%, 15,000 से जाधा होता है तो 7.5%, 10,000 से जाधा होता है तो 5%, 7,000 से जाधा होता है तो 2% और last जो condition है अगर 7,000 के नीचे होता है तो 0% tax direction होगा इसलिए हम लोग को यहाँ पर बस एक कॉमा देखे लिखना है i2 into 0 इसका मतलब हो गया 7,000 के नीचे जो भी staff को मिलेगा उसके ओपर 0 into होगा मतलब कुछ भी into नहीं होगा सेम का सेम वही रह जाएगा इसके बाद हम लोग को bracket close करना है bracket 5 bracket close कर दीजे 12345 और enter कर दीजे इस तरह का option आएगा तो यहाँ पर yes कर दीजेगा तो देखे यहाँ पर tax calculation हो गया है अब drag कर दीजे देखे सभी staff का यहाँ पर tax calculation हो गया है जैसे कि 17,000 जिसको मिला है gross salary अमूर उसका tax है 1281 12,000 जिसका है 640 इस तरह से देखे 6408 मतलब 6408 रुबच इसका gross amount है उसका लेकिन कोई भी tax amount नहीं कटा गया है तो यहाँ पर देखे 10,680 है तो उसका tax कटा गया है 534 तो इस तरह से friends हम लोग tax calculation को कर सकते हैं ठीक है इसके बहुत net amount calculation करना होगा net amount के लिए gross से हम लोगो बस tax को minus करना है और कुछ काम नहीं है तो equals to देखे first bracket दीजिए और gross यहाँ पर लिखने के बाद gross का sale address लिखने के बाद minus देखे tax का sale address लिख दीजिए और bracket को close करके enter कर दीजिए तो देखे यहाँ पर net amount भी आ गया है अब इस decimal करना चाहते हैं तो यहाँ पर है decrease decimal इसको decrease भी कर सकते हैं तो हो गया हम लोग का net amount calculation next question यहाँ पर क्या दिया है वो देखते हैं short your table by largest to smallest in gross salary amount gross salary जो amount है उसको हम लोगो largest to smallest की हिसाब से short करना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे पूरा table को ही select कर लेंगे और उसके बाद data में जाएंगे data से यहाँ पर है short short में click करने के बाद short by हम लोग को लेना होगा gross ठीक है और smallest to largest हम लोग इसको largest to smallest कर देंगे और okay कर देंगे अब देखिए gross amount जो 85,000 पहले उसके बाद 53, 21, 17, 12, 10, 10, 10, 7 और 6 तो ज्यादा से कम की हिसाब से यहाँ पर short हो गया है ठीक है next question म जाते हैं अब देखिए यहाँ पर filter है हम लोग advanced filter किये थे lesson 4 में और यहाँ पर हम लोग को auto filter करना होगा तो auto filter में question क्या दिया है देखते है पहले display whose gross salary is more than 15,000 in Excel document by auto filter process auto filter को use करके हम लोग को इस table की उपर जो भी staff का salary amount 15,000 से ज़्यादा है उसको देखना है तो filter क्या है वो ह कोई भी एक table से हम लोगो अगर particular कोई भी data को collect करना हो या देखना हो तो उसके लिए हम लोग filter process का इस्तमाल करते हैं Excel में दो mainly filter होता है एक होता advanced filter दूसरा होता auto filter हम लोग advanced filter को किये थे जिसमें हम लोग देखे थे कि table का heading है उसको select करके हम लोगो नीचे paste करके करना चाहे प करते देखिए सभी field के side में एक करके list point जैसे आ गया है इसी से हम लोगो सारा काम करना तो first question हम लोगो जो दिया आ गया है कि gross अगर किसी भी staff का 15,000 से जाधा होता है तो उसको हम लोगो देखना चाहते हैं तो हम लोगो gross का list point में क्लिक करना होगा मतलब जिसके उपर हम लोगो पहले क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आप लोगो यहां पर number filter मिलेगा क्योंकि इस field में सभी number टैप कि हो तो यहां पर number filter automatically आएगा number filter से आप लोगो यहां पर greater than choose करना होगा देखिए friends greater than or greater than or equal to में तोरा सा फरक है आप लोग अगर greater than 15,000 ढूनते तो उसमें 15, 15,000 से जादा अगर किसी को मिलता है तो उसी को दिखाएगा मतलब उससे जादा दिखेगा हमेशा 15,000 भी अगर किसी को मिलता थो वह नहीं दिखेगा वो show नहीं होगा क्योंकि हम लोग..., 15,000 से हो search करने, 15,000 और उसके बाद OK में क्लिक करना होगा अब देखिए यहाँ पे gross amount 85, 53, 21 और 17 यह चारो ही बस दिखा रहा है और जो भी gross amount 15,000 से नीचे है उसको नहीं दिखा रहा है अब देखिए यहाँ पे लेकिन हम लोगों को पूरा टेवल फिट से बापस देखना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे फिर से list point में क्लिक करेंगे और यहाँ पे select all में क्लिक कर देंगे और okay में क्लिक करना होगा अब देखिए यहाँ पे सभी data फिर से यहाँ पे शो हो रहा है ठीक है और एक दिखा देता है कि आप आपको अगर between numbers देखना है कि मानिए कि आपको 20,000 से 50,000 के बीच में जिसको जिसको मिला है या है जिसका amount उसको देखना है तो उसके लिए आपको number filter से यहाँ पे हैं देखिए between में क्लिक करना होगा between में क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए दो boxes में ही आपको type करना होगा amount एक है greater than equal to मतलब आप 20,000 से देखना चाते हैं कहा तक 50,000 तक यहाँ पे 50,000 डाल दीजिए और ok कर दीजिए अब देखिए आपके पास जो data आया है वो 20,000 से 50,000 के बीच में जिसका जिसका है उसी को उससे जादा भी नहीं दिखाया उसका कम कर नहीं है तो यहाँ पे उस criteria के साथ एक ही data match हो रहा है इसलिए एक ही यहाँ पे दिखाया है तो फिर से इसमें क्लिक करके हम लोग select all में क्लिक करके ok कर देते हैं अब देखिए यहाँ पे 85,000 है 53 है 21 है तो 21 को बस दिखाया क्यों क्योंकि 85,000 दों जादा होता है तो वो शो नहीं हुआ 53 वो भी 50 से जादा होता है और बाके का यहाँ पे 50 से कम इसलिए यही बस data match हुआ था criteria के साथ इसलिए यह data हम लोग को शो किया था next question में जाते है display whose tax amount is less than 1000 जो भी staff का tax amount 1000 से कम का है उसको हम लोग देखना चाते है तो tax के list point में क्लिक करेके number filter से हम लोगों को यहाँ पर less than में आना होगा या तो अब less than और equal to में भी आ सकते हैं कोई problem नहीं है 1000 लिखे और ok कर दीजिए तो यहाँ पर देखिए 1000 से कम का जो भी tax amount जिसका भी tax amount हो वो यहाँ पर show हो रहा है ठीक है फिर से सबको देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करके हम लोगो select all में क्लिक करके ok में क्लिक करना होगा ठीक है सब आ जाएगा next question में जाते है display whose name starting with is जो भी staff का नाम का starting S से है उसको हम लोग देखना चाते है अगर तो यहाँ पर name के लिए इस point में क्लिक करना होगा और यहाँ पर देखिए text filter आ गया है क्योंकि यहाँ पर जानता है excel कि इसमें text fill up के आवद इसलिए text filter आ गया है यहाँ से आप बहुत सरा options है देखिए equals मतलब आप अग लोग को ढूनना है तो यहाँ पर बस S लिखिए और ok कर दीजिए ठीक है तो यहाँ पर देखिए S से start है ऐसा नाम यहाँ पर 4 है तो 4 यहाँ पर show किया है आप अगर particular कोई एक नाम ढूनना चाते है तो उसके लिए हम लोग equals में जाएंगे text filter से equals यहाँ पर suppose माने कि मुझे पूजा नाम का यहाँ पर search करना है और ok अब देखिए पूजा नाम से एक ही यहाँ पर staff है तो उसको यहाँ पर show कर रहा है फिर से select all करके ok कर देते हैं और end suite का मतलब है कोई staff का अगर ending end का जो later है उससे अब search करना चाहते है तो वो भी यहाँ पर हो सकता है इसके लिए मतलब end से ऐसा तो ok कर दीजे तो कि H से end है ऐसा नाम यहाँ पर एक ही है आकाश तो वो यहाँ पर show हो रहा है इस तरह से हम लोग begin suite, end suite, equals to इस तरह से भी search कर सकते हैं next question में जाते हैं अब देखिए यहाँ पर upload your excel sheet in google drive कैसे हम लोग अपना excel sheet को google drive में upload कर सकते हैं तो इसको म आप लोग को दिखा रहा हूं मेरा drive को open करके तो friends इस question को दिखाने के लिए मैं यहाँ पर drive open कर लिया हूँ अब यहाँ पर हम लोग को वो excel file को upload करना है तो इसके लिए सबसे अच्छा है आप पहले आप एक folder बना लेजी तो folder बनाने के लिए right click करना होगा आपको कोई भी drive के page के अंदर right click कीजिए right click करने के बाद आप लोग को यहाँ पर new folder का option मिलेगा new folder में click करना होगा new folder में click करने के बाद यहाँ पर आपको एक नाम टाइप करना जिस नाम से आप folder यहाँ पर बनाना चाते हैं तो मैं यहाँ यहाँ पर excel license नाम से यहाँ एक folder बना देता बन गया होगा, यह देखिए, यहाँ पर Excel license आ गया है, इसको double click करके open करना है, double click करके open करने के बाद, यहाँ पर जो आपको page मिल रहा है, यहाँ पर उस file को upload करना है, तो पहले क्या करना होगा, यह जो file आपका खुला हुआ है, इसको पहले आप save करके इसको बन कर दीजिए, तो मेरा Excel license नाम से यह save है, और इसको मैं close कर देता हूँ, close हो गया, अब उस file को मुझे यहाँ पर upload करना है, तो आपको यह चीज जानना होगा, कि वो file कहाँ पर store है आपका, उसके बाद right click कर लीजिए आप drive के page के उपर, और यहाँ से upload files में click करिए, upload files में click करने के बाद, यहाँ पर आपको browse का window मिलेगा, जहाँ से आपको browse करना पड़ेगा, कि कहाँ पर आपका वो file है, तो मेरा जैसे यह है, Excel license, इसके उपर click करके open में click कर देते, अब देखिए यहाँ पर upload one item, यहाँ पर दिखा रहा है, मतलब एक item upload हो रहा है, देखिए upload हो गया है, अब इसक अब drive से भी आप इसको use कर सकते हैं, double click करना होगा आपको बस, और इस file को आप यहाँ से भी देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए एक password मांग रहा है, क्योंकि इस file में हम लोग password देके रहे थे, तो जो password हम लोग दिये थे, वही password आप देके इसको submit करिए, तो दिखिए, यहा अपलोड होने के बाद जरूर आप लोग आपका जो यहाँ पर नाम या first letter दिखा रहा है, उसके उपर क्लिक करके जरूर साइन आउट कर दीजेगा, तो आपका जो file है, वो अभी बहुती safely Google Drive में अपलोड हो गया है, आप कोई भी जगा से, कोई भी device से उसको use कर सकते हैं, तो friends यहाँ तक हम लोग का Excel सेलवास में मतलब lesson 7 तक ही था, हम लोग पूरा अप लोग को सभी वीडियो में lesson 7 तक complete कर दिये हैं, आशा कर तो आप लोग को सभी lessons और आज का जो lessons हम लोग दिखाए lesson number 7, उसका सभी questions समझ में आया होगा, कही पे कुछ भी problem है तो please हम मुझे comment box में लिखेगा, मैं आप लोग को answer बताऊंगा फिर से, तो friends next वीडियो में हम लोग Microsoft Office PowerPoint के बारे में जानेंगी, उसमें 2-3 वीडियो बनेगा, आप लोग इसी तरह से देखते रहिएगा, वीडियो को like कीजिएगा, दोस्ते के साथ share कीजिएगा, ताकि दूसरे भी घर बे के computer को सीख सके, thank you friends, पूरे वीडियो को देखने के लिए, फिर मिलते हैं, next वीडियो में तब तक के लिए, data